Hello everyone, welcome to BriFuture. मेरा नाम प्रिंस चौबे है और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 6 November Current Affairs के बारे में। तो आइए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं और चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि पर डे जो वीडियो का अपडेट है आप तक टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे सामने आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, When is World Tsunami Awareness Day, यानी World Tsunami Awareness Day किस दिन मनाया जाता है। ऑप्शन क्या क्या हमारे पास है, थर्ड November को, फोर्थ November को, फिफ्थ November को, सिक्स November को। The correct option is fifth November, यानी 5 November को world tsunami day, World Tsunami Awareness Day मनाया जाता है। ये ध्यान रखना आपको। थोड़ा इसके बारे में देख लेते हैं। World Tsunami Day is observed every year on fifth November to raise tsunami awareness and share innovative approaches to risk reduction, यानी इनोवेटिव तरीके से किस तरह से रिस्क से बचा जाए इसके लिए ये अवेयरनेस लेके आई जाती है। और अगर देखा जाए लगभग पिछले 100 साल में सुनामी ने तकरीबन जो है 2,60,000 लोगों की जो डेथ है वो उस, उसकी वजह से हुई है, सुनामी की वजह से हुई है। ठीक है, तो काफ़ी बड़ा एक ये डेथ मानी जाती है। नेक्स्ट आते हैं, Who has won 2021 Booker Prize, यानी 2021 का जो Booker Prize है वो किसे दिया गया इस बार। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। ऑप्शन क्या क्या है, खलेड हुसैनी, पाओलो कुलेवो, पाओलो कोएलो, निगेन फैनक्वेमे या डेमोन गलगट। थोड़ा सा नाम टफ है यहाँ पे, बट एक बार मैं फिर से revise कर देता हूँ। खलेड हुसैनी, पाओलो कोएलो, नगेन फैनक्वेमे या डमन गलगट। तो इसका ऑप्शन जो सही जाएगा वो डी वाला ऑप्शन होगा, डमन गलगट। ये क्या है, इनको दिया गया है 2021 का Booker Prize दिया गया है। ठीक है, South African novelist Damon Galgut won the 2021 Booker Prize for his novel The Promise, यानी इनकी जो नॉवेल कौन सी थी, the promise, उसके लिए इनको क्या किया गया है, Booker Prize दिया गया है ऑन November थर्ड। Which country has become the first one to approve oral COVID pill, यानी कौन सी कंट्री ऐसी पहली बनी है जो ओरल कोविड पिल को अप्रूव कर दी है कि वहाँ के लोग ओरल जो कोविड पिल है उसको ले सकते हैं कोविड के दौरान। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या क्या हमारे पास है, यूएस, यूके, कनाडा या फिर India. The correct option is UK, United Kingdom. The United Kingdom on November 4, 2021 become the first country in the world to approve a potentially game-changing COVID-19 antiviral pill. यानी यूनाइटेड किंगडम ने ये जो है इसको अप्रूवल दे दी है कि कोविड के दौरान जो है एंटी कोविड वायरल जो पिल है उसको वो वहाँ के लोग ले सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है।
Who has become the seventh male boxer to win a medal at World Boxing Championship? यानी सातवें ऐसे पुरुष व्यक्ति कौन से बने हैं जो क्या किए हैं, वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में मेडल जीते हैं। ऑप्शन क्या क्या हमारे पास है, विकास कृष्णन, शिवा थापा, आकाश कुमार या फिर Amit Panghal. The correct option is Akash Kumar. Akash Kumar जो है सातवें भारतीय ऐसे बने हैं जो वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में उन्होंने मेडल जीता है, ब्रॉन्ज मेडल जीता है। Akash Kumar has become the seventh Indian male boxer who won a medal at the World Boxing, Boxing Championship. He won a bronze medal in the 54 kg category at the 2021 AIBA Men's World Boxing Championship in uh, Belgrade, Serbia on November 4th. यानी ये बॉक्सिंग जो चैंपियनशिप हो रही है, वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप, ये कहाँ पे हो रही है? बेलग्रेड सर्बिया के अंदर हो रही है। उसमें आकाश कुमार ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। नेक्स्ट आते हैं, Senior political leader Subrata Mukherjee passed away on November 4. He was a part of which political party? एक सीनियर जो लीडर रही हैं सुब्रता मुखर्जी, उनकी डेथ हो गई है। तो बताना है कि किस पार्टी से जो है, किस पार्टी में थी ये। तो ऑप्शन क्या क्या हमारे पास है, टीएमसी, आईएनसी, बीजेपी या फिर RJD. The correct option is TMC. Trinamool Congress जो है उसमें क्या थी ये, उसकी पार्टी के जो वेस्ट बंगाल में जो अभी ममता बनर्जी की जो गवर्नमेंट है उनकी पार्टी की लीडर थी। ठीक है, West Bengal Minister and senior TMC leader Subrata Mukherjee passed away at the age of 75 in Kolkata on November 4th. He was an MLA from Ballygunge uh, constituency. He passed away at the age of 75 years after a cardiac arrest. ठीक है, ये थोड़ा सा उनके बारे में एक डिटेल हो गई। नेक्स्ट आते हैं, Uh, which veteran cricketer has announced that he will retire from all international cricket after the ongoing T20 World Cup? यानी किसने uh, ये अनाउंस कर दिया है कि जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है उसको उसे ख़त्म होने के बाद तुरंत वो जो है इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले लेंगे। तो बताना किस प्लेयर ने ये अनाउंस किया है। ऑप्शन क्या क्या है, Dwayne Bravo, Kane Williamson, Quinton de Kock या Aaron Finch. The correct option is Dwayne Bravo. Bravo ने ये अनाउंस कर दिया है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप बीतने के बाद वो इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लेंगे। ठीक है, वहां से वो रिटायरमेंट ले लेंगे। ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। The International Cricket Council informed on November 5th uh, the West Indies all-rounder Dwayne Bravo has confirmed that he will retire at the end of the ICC Men's T20 World Cup. Bravo said that he will retire from the international cricket after the ongoing T20 World Cup, as time has come to leave the stage after a career he can be proud of. ठीक है, तो ये ब्रावो ने कहा है कि वो टाइम आ चुका है कि अब हमें, मुझे जो है वो इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने का जो समय है वो वक्त आ चुका है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और ये अनाउंस किसने किया था? अनाउंस किया था इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने, आईसीसी ने। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? दुबई में।
Who won Nizami Ganjavi award? Nizami Ganjavi award से किसे सम्मानित किया गया है? टेड्रोस घेब्रेयेसस को, या जिम योंग किम को, या एंटोनियो गुटेरिस को, या क्रिस्टलेनिया क्रिस्टलेनिया जॉर्जीवा को। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो बनेगा फर्स्ट वाला, टेड्रोस घेब्रेयेसस को जो है अवार्ड दिया गया है Nizami Ganjavi award, right. World Health Organization director general Tedros Ghebreyesus. देखो एक बात याद रखना ये भी कि जो डब्ल्यू एच ओ के जो जो डायरेक्टर अभी हैं वो कौन है, वो यही है टेड्रोस घेब्रेयेसस हैं। इनको नाम इनका बेहद इंपॉर्टेंट आपको जानना है। And UN Geneva office director general Tatiana Valois were honoured with the Nizami Ganjavi international award on November four. यानी दो लोग को ये अवार्ड दिया गया है, एक तो डब्ल्यू एच ओ के जो डायरेक्टर है उनको दिया गया है और दूसरा यूएन जेनेवा ऑफिस जो डायरेक्टर है उनको दिया गया है। तो यहाँ यहाँ पे तो टोटल हमने यहाँ पे सात क्वेश्चन कवर कर लिया है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much.